गाइस अगर आप branch एप्लीकेशंस में लोन की repayment करना चाहते हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको लोन की repayment करके ही दिखाने वाला हूं। इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी गाइस, क्योंकि कंप्लीट प्रोसेस आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो लोन की repayment करने के लिए आपको सबसे पहले आपको branch एप्लीकेशंस को ओपन कर लेना है और उसके होम इंटरफेस पर जितनी भी आपकी करंट जो है गाइस आउटस्टैंडिंग चल रही होगी वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, जो यहाँ पर मेरी मेंशन है गाइस। और repayment करने के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शंस भी मिलता है कि मेक ए repayment. तो अभी गाइस लोन की repayment करने के लिए आपको मेक ए repayment पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करोगे अभी गाइस आप देखोगे तो आपको यहाँ पर गाइस लास्ट डेट बता दी जाएगी कि ड्यू डेट आपकी कब की है। फिलहाल अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अगर इसके ट्रांजेक्शन देखना चाहते हो तो ट्रांजेक्शन देख सकते हो। अगर मैं ट्रांजेक्शन पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर इसके जो भी ट्रांजेक्शन होंगे वो मेरे को देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि नीचे आप देखोगे तो पेमेंट जो है डिसबर्समेंट कब हुआ है और अमाउंट कितना है वो आपको बता दिया जाएगा कि डिसबर्समेंट अमाउंट आपका कितना था। उसके बाद में ड्यू डेट तो आपको यहीं पर देखने को मिल ही जाएगी। अभी हमें लोन की repayment करनी है। नीचे ऑप्शंस मिल रहा है कि मेक ए repayment, तो आपको सिंपली इसी पर क्लिक करना है। ये भी गाइस आपको नेक्स्ट ड्यू पर क्लिक नहीं करना है, अदर अमाउंट पर भी क्लिक नहीं करना है, आपको नेक्स्ट अमाउंट ड्यू पर क्लिक करना है, क्योंकि पूरा पैसा हम यहाँ पर चुकाना चाहते हैं। अगर एक सौ तीस रुपये में से आप कम चुकाना चाहते हो या ज़्यादा भी चुकाना चाहते हो, जितनी आपकी आउटस्टैंडिंग है उससे कम चुकाना चाहते हो, तो अदर अमाउंट एंटर करके आप कोई भी अदर अमाउंट पे कर सकते हो। जैसे कि मान लीजिए कि आपकी पाँच हज़ार की आउटस्टैंडिंग चल रही है और आप गाइस अभी फ़िलहाल चार हज़ार ही पे करना चाहते हो, तो अदर अमाउंट पर सिलेक्ट करके कोई भी अपने हिसाब से अदर अमाउंट यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। फिलहाल मैं टोटल यहाँ पर पेमेंट करूँगा और कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा। इसके बाद में यहाँ पर मेरे से कंफर्मेशन पूछ रहा है कि आप कंफर्म repayment करना चाहते हो, तो हाँ, हम सबमिट पर क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पर गाइस आपके सामने अगर आपने पहले भी इसकी repayment की है तो जो भी आपने रिसेंट में जो भी यूज़ की थी गाइस repayment करने के लिए डेबिट कार्ड या यूपीआई, तो वो आपको देखने को मिल जाएगी। अगर उसी के द्वारा repayment करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको बस टिक पर क्लिक करना है और उसके द्वारा आपको पेमेंट करने वाला ऑप्शन आ जाएगा। लेकिन अगर आप दूसरी यूपीआई आईडी या दूसरी कार्ड आप ऐड करना चाहते हो या नेट बैंकिंग के जरिए करना चाहते हो तो यूपीआई आईडी यहाँ पर क्लिक करके यूपीआई आईडी कर सकते हो, डेबिट कार्ड से यहाँ से कर सकते हो, नेट बैंकिंग से यहाँ से कर सकते हो। तो जो भी पेमेंट मेथड आप यहाँ पर सिलेक्ट करना चाहते हो वो इजीली सिलेक्ट कर सकते हो। अभी फिलहाल मैं यहाँ पर यूपीआई आईडी को सिलेक्ट करके इसकी पेमेंट करूंगा। यूपीआई आईडी मैंने सिलेक्ट की है गाइस, और अभी अगर आप देखोगे तो फ़ोनपे पर मेरी नोटिफिकेशन जा चुकी है गाइस। अभी मेरे को सिर्फ उसे अप्रूव करना है, तो मैं यहाँ पर अप्रूव करूँगा। ये टाइमिंग आपको देखने को मिल रही होगी गाइस, इस टाइमिंग से पहले आपको इसकी repayment जो है करनी होगी, वरना गाइस ये जो पेज है वो यहाँ से कैंसिल हो जाएगा और आपको दोबारा से repayment स्टार्ट करनी होगी। अगर आप देखोगे गाइस तो मेरी जो repayment है वो सक्सेसफुली हो चुकी है, टाइमली मैंने पेमेंट कर दिया है। अगर आप देखोगे तो आपको मैसेज देखने को मिल गया है कि thank you, आपकी जो भी लोन की repayment है वो हो चुकी है गाइस। अभी आप simply back to my loan पर क्लिक करके आप जो भी लोन अमाउंट आपने पहले लिए थे उन पर जा सकते हो। लेकिन फिलहाल गाइस मेरे को यहाँ पर सॉरी बोल दिया है क्योंकि जो भी ऑफर मेरे लिए आएंगे वो अभी तेईस घंटे के बाद मेरे को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। यानी कि मेरी लोन की repayment जो है गाइस सक्सेसफुली हो तो गई है, लेकिन अभी उसमें उसके बाद में जो भी लोन अमाउंट मेरे को मिलना है या ज़्यादा मिलना है, मेरी लिमिट बड़ी है या फिर नहीं बड़ी है, वो मेरे को तेईस घंटे के बाद में देखने को मिलेगी गाइस। अगर आप दोबारा लोन लेना चाहते हो तो आपको तेईस घंटे का वेट करना होगा, तभी जाके आप लोन ले पाओगे। अगर देखोगे तो फिलहाल मेरी करंट आउटस्टैंडिंग कुछ भी नहीं चल रही है क्योंकि ज़ीरो बता रहा है, क्योंकि हमने पहले से ही लोन की repayment जो है कर दी है गाइस। अगर आप गाइस यहाँ पर रेफर करके पैसा कमाना चाहते हो तो वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा गाइस। आप इजीली यहाँ से अर्न कर सकते हो। आपको यहाँ पर ऑप्शंस मिलेगा इनवाइट का, तो आपको सिंपली इनवाइट वाले ऑप्शंस पर क्लिक कर देना है। ये जो प्रोमो कोड आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं गाइस, ये प्रोमो कोड आपको इंटर है Promotion Code पर इंटर कर देने हैं। तो उससे होगा ये गाइस कि आपको गाइस यहाँ पर जो है जब भी आप लोन की repayment करोगे फर्स्ट टाइम तो आपको सौ रुपये का कैशबैक देखने को मिलेगा गाइस। और जब आप नेक्स्ट लोन लोगे तो वो उसमें गाइस कट हो जाएगा और सौ रुपये कम करके आपको repayment करनी होगी गाइस। तो इसमें आपको बचत हो सकती है गाइस। और अगर आप अपने फ्रेंड्स वगैरह को भी रेफर करते हो तो उसका भी आपको बोनस मिलेगा गाइस। तो आप इजीली इससे भी पैसे कमा सकते हो गाइस। तो कंप्लीट प्रोसेस हमारी हो चुकी है गाइस कि हम branch एप्लीकेशंस में लोन की repayment kaise kar सकते हैं। आशा करता हूँ गाइस कि इस वीडियो को देखने के बाद में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। और अगर आपको कुछ प्रॉब्लम होती है गाइस तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं।
तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है गाइस तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस जरूर कर लीजिए ताकि ऐसी अमेजिंग वीडियो आपको मिलती रहे।